आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न कह रहा है कि कूलॅाम का नियम लिखकर एकांक आवेश को परिभाषित कीजिए। तो हम देखेंगे कि कूलॅाम का नियम क्या है और फिर हम देखेंगे कि एकांक आवेश क्या होता है। तो कूलॅाम का नियम सन 1785 में, सन 1785 में फ्रांसीसी वैज्ञानिक कूलॅाम ने प्रयोगों के आधार पर दिया था, ठीक है। और उन्होंने क्या देखा कि उन्होंने प्रयोगों के आधार पर दो आवेशों के बीच कार्य करने वाले बल का, बल के संबंध में एक नियम दिया और उसी संबंध को हम लोग बोलते हैं कूलॅाम का नियम, ठीक। तो आज हम देखेंगे कूलॅाम का नियम है क्या। तो पहले तो कूलॅाम का नियम लिख लेते हैं कि उन्होंने क्या नियम दिया। तो इस नियम के अनुसार दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच, दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच, दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला, लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, आकर्षण या प्रतिकर्षण, आकर्षण या प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों, तो आकर्षण प्रतिकर्षण बल का मान दोनों आवेशों के, दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के, गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, अनुक्रमानुपाती तथा दोनों आवेशों के, तथा दोनों आवेशों के बीच की दूरी के, बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो अब देखते हैं कि ये जो नियम वो क्या कह रहा है। तो नियम कह रहा है कि दो बिंदु आवेशों के बीच, तो दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों के मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। मतलब कि मान लेते हैं पहले आवेश की मात्रा है Q1, दूसरे आवेश की मात्रा है Q2, तो Q1 Q2 का गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होगा वो आकर्षण और प्रतिकर्षण बल। और फिर कह रहा है कि इसको मान लेते हैं समीकरण एक, फिर कह रहा है कि दोनों आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि जो F है वो क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा दोनों के बीच की दूरी के वर्ग के, ठीक है। तो इस प्रकार समीकरण एक और समीकरण दो से क्या मिल जाएगा हमें, समीकरण एक व समीकरण दो से मिल जाएगा F F बराबर हो जाएगा F Q one Q two बटे आर स्क्वायर. तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि दोनों स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला जो बल होगा वो Q1 Q2 बटे आर स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होगा, ठीक है? तो इस प्रकार हम क्या कह सकते हैं कि अगर दो बिंदु आवेश एक दूसरे से आर दूरी पर रखे हैं तो उनके बीच लगने वाला जो बल होगा वो Q1 Q2 बटे आर स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होगा। तो जब ये अनुक्रमानुपाती हटेगा तो यहाँ पर आ जाएगा F बराबर K Q1 Q2 बटे आर स्क्वायर. जहाँ पर K क्या है? जहाँ पर K है एक अनुक्रमानुपाती नियतांक, ठीक है? और देखिए जो बल का एसआई मात्रक होता है वो वो होता है न्यूटन, ठीक है? तो बल का एसआई मात्रक होता है न्यूटन। और K का मान क्या होता है? K का मान होता है नौ दशमलव ज़ीरो गुणे दस की घात नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर, ठीक? तो अब हम परिभाषित करेंगे एकांक आवेश को। तो पहले तो देख लेते हैं, देखिए मान लेते हैं कि जो Q1 Q2 है तो Q1 और Q2 का मान है एक कूलाम, तो Q1 Q2 का मान है एक कूलाम और R का मान है एक मीटर। तो बल का मान क्या मिल जाएगा? तो ये बल का मान मिल जाएगा F बराबर Q, यहाँ से मिल जाएगा हमें F बराबर नौ दशमलव ज़ीरो गुणे दस की घात नौ न्यूटन, ठीक है? तो अब जो हमें बल मिलेगा उसका मान होगा नौ दशमलव ज़ीरो गुणे दस की घात नौ न्यूटन। तो हम कह सकते हैं कि एक कूलाम आवेश वह आवेश है जो अपने से एक मीटर दूरी पर रखे हुए इसी परिमाण के किसी अन्य सजातीय आवेश को नौ दशमलव ज़ीरो गुणे दस की घात नौ न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित करता है, ठीक है? तो यहाँ पर लिख लेते हैं कि एक कूलाम आवेश, एक कूलाम वह आवेश है, एक कूलाम वह आवेश है जो अपने से, जो अपने से एक मीटर की दूरी पर, एक मीटर की दूरी पर निर्वात अथवा वायु की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है? एक मीटर की दूरी पर, दूरी पर रखे हुए, रखे हुए उसी परिमाण के, उसी परिमाण के अन्य सजातीय बल को, अन्य सजातीय, हम कह सकते हैं अन्य सजातीय आवेश को, यहाँ पर आवेश है, तो अन्य सजातीय आवेश को, आवेश को नौ दशमलव ज़ीरो गुणे दस की घात नौ न्यूटन बल से प्रतिकर्षित कर रहा होगा, ठीक है, इस बल से प्रतिकर्षित कर रहा होगा, प्रतिकर्षित कर रहा होगा, कर रहा होगा। तो यही है हमारा एकांक आवेश, ठीक है। तो यही हमारे एकांक आवेश की परिभाषा। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो हमने देखा कि न्यूटन का नियम क्या है और हमने ये भी देखा कि एक कूलाम अब आवेश क्या है, हम कह सकते हैं कि एकांक आवेश क्या है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।